हे गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं travel Food. तो जब भी travel Food बनता है तो प्लान करके बनाते हैं। क्या लॉन्ग जर्नी रहता है, ये मैंने 12 घंटे के लिए बनाया है, क्योंकि कोई कोई जो Food रहता है वो ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरह से मैं प्लानिंग करके बनाती हूँ। कभी-कभी ना Food में खट्टापन आ जाता है। तो मैं आज आपको बताती हूँ कि सफ़र के लिए मैं किस तरह से खाना बनाती हूँ और किस तरह से मैं खाना को पैक करती हूँ। तो सफ़र करीबन बारह घंटे का है, तो इसलिए मैंने इधर दो तरह की सब्ज़ी बनाई है। पराठा पैक किया है, थोड़ा सा नमकीन मैंने डाला है। और पर अगर हम किसी जगह पे ट्रैवल करते हैं तो ऐसा नहीं है कि बाहर से नहीं खा सकते, बाहर से भी खा सकते हैं। तो आजकल ना ऐसे ऐप आ गई है ऑनलाइन कि Train में बैठे बैठे ही हमें डिलीवरी आसानी से मिल जाती है अगले स्टेशन पे। पर क्या है कि हम पूरा दिन तो बाहर का नहीं खा सकते ना। क्या भरोसा कि खाना अगर पसंद नहीं आया तो, क्या भरोसा अगर खाने खाते टाइम ना पेट ख़राब हो चुका तो। आजकल तो इंस्टाग्राम और बहुत ही सारी रील वायरल हो चुकी है कि Train का खाना भी अच्छा नहीं होता है, कैसे कैसे किचन होते हैं। तो इसी वजह से ना मैं अवॉइड करती हूँ कि बाहर से खाना ना लूँ। अगर मेरे को लेना पड़े ना तो मैं पैकिंग वाली चीज़ें लूँ। जैसे पैकिंग में ना बिस्किट और कुरमुरे या फिर नमकीन आता है ना, तो मैं ट्राई करती हूँ कि वो वाली चीज़ें लूँ। इधर मैंने सफ़र के लिए पाँच मेथी वाले पराठे पैक किए हैं। इसको मैंने फॉइल पेपर में पैक किया है ताकि लंबे समय तक सॉफ्ट रहे। इधर मैंने तीन पापड़ लिए हैं, तो मैंने ना इस तरह से प्लास्टिक बैग लिया है। तो जब भी हम ट्रैवल करते हैं ना तो मैं घर पे इस तरह से प्लास्टिक बैग रखती हूँ ताकि टिफ़िन बॉक्स हमें हर जगह पे कैरी ना करना पड़े। क्योंकि इसके साथ मैंने डाला है तीखी वाली चटपटी बेसन वाली मिर्ची। तो मिर्ची के अंदर मैंने बेसन डाल के फ्राई किया है। ऊपर मैंने नमक और चाट मसाला डाला है क्योंकि थोड़ा सा तीखा, सॉल्टी और चटपटा फ्लेवर सा आ जाए। तो सफ़र के लिए इधर मैंने दो तरह की सब्ज़ी बनाई है, एक सूखी वाली सब्ज़ी है और एक ग्रेवी वाली है। तो अभी हम घर पे होते हैं तो हम कोई भी सब्ज़ी खा सकते हैं, अगर सब्ज़ी ना पसंद आई तो अचार खा सकते हैं। तो इसलिए ना मैंने दो सब्ज़ी बनाती हूँ। इसके साथ मैंने और एक सब्ज़ी बनाई है, मेथी मटर मलाई है। इसकी रेसिपी मैंने रिसेंटली अपने चैनल पे शेयर किया हुआ है, आपको चाहे तो ये रेसिपी की लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हो। तो ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी है और पनीर भी है। तो अगर आपको सूखी सब्ज़ी नहीं खाना है तो आपके पास दूसरा ऑप्शन भी रहेगा। और मेरे ससुर जी दवाई खाते हैं रात को खाना खाने के बाद, तो इसके लिए मैंने दवाई पैक किया है। उसके बाद मैंने एक छाछ पैक किया है। तो छाछ का मैंने टेट्रा पैक लिया है जो कि पीने में आसानी हो। इसके बाद मैंने दो नमकीन डाला है और इसके साथ अचार थोड़ा सा डाला है। तो ये रहा हमारा travel Food. तो इसके साथ मैंने दो प्लेट डाली है। वैसे ना मैं जब भी ट्रैवल करते हैं हम लोग तो सभी खाना हम ऐसे ही बैग में पैक करते हैं ताकि जो टिफ़िन बॉक्स है वो हर जगह पे कैरी ना करना पड़े। तो सफ़र करते टाइम ना खाना खा लेने के बाद ये सारी चीज़ें हम डस्टबिन में डाल देते हैं।
ताकि हमें कुछ भी खाली डिब्बा कैरी ना करना पड़े या फिर खाली टिफ़िन भी हमें ना संभालना पड़े। तो इसी तरह से मैं अपना travel Food प्लान करती हूँ। तो एक दिन पहले ही मेरा प्लान हो जाता है। वैसे तो एक दिन पहले ही मैं अपने ससुर जी को पूछ लेती हूँ कि आपको क्या लेके जाना है और क्या खाना है। तो मैं इस तरह से अपना travel Food प्लान करती हूँ।